अजमेर के शंकर नगर की रहने वाली पूजा ने अतरिक्त जिला पिलिस अधिक्षक विकास सांगवान की समक्ष पेश होकर सुरक्षा की गुहार लगाई है। उसने अतिरिक्त पुलिस अधिक्षक को दिये ग्यापन में आरोप लगाया कि पारशद द्रौपदी कोली उनके माकान पर किसी और महिला का कबजा करवाना चाहती है। जबकि हजमीन उन्हें 1985 में अजमेर विकास प्राधिकरने अलोट कर दी थी। इसके बावजूद पारशद द्रौपदी कोली उनका भाई सतीश कोली उन्हें धमकिया दे रहा है। आगवान ने उन्हें कारवाही का आश्रो संदिया। इस तरहीं की धमकिया देते हैं आपको और उठ्वा लेंगे जान से मरवाने की तो मारों में खड़ी हूं यहां पर रहसे से बोलते सर्व हुआ। सब पापा है मम्मी और तीन बहने हैं मजली बेंड हैं और एक चोटा भाई है। अब आप में किस अब आपके तो वहां से कोई सुनवाई ने हुआ यह उनको पाबंद करवाते तो इसके बहुत भी वह लोग आते हैं और इस तरह के रगते करते हैं तो इसके चाहते हैं अब थे पाबंद करते हैं थी कित्त भी पाफ सरही हैंड के पाबंद के गई अरक आये Państwo K d Australians कि अनके पास तो भी कुछितित होग एंधी है कि में वांग पारेंघने अ झाल झाल